मैं जब 2014 में काशी गया तो मेरे मुझ से ऐसी एक भाव निकल गया न मैं यहाँ आया हूँ न मुझे किस्ते ने भेजा है मुझे तो मा गंगा ने बुलाया है लेकिन आज दस साल के बाद मैं पुरे भावुकता से कह सकता हूँ आज मुझे लगता है कि मा गंगा ने मुझे गोड लिया दज साल बीद गये काशी से इतना नाता जूड गया कि अब मैं कभी भी गोलता हूँ तो ही कहता हूँ मेरी काशी एक मा बेटे का जैसा भो रिस्ता मैं मेरी काशी के थाथ लोक्तंत्र है लोगों से आशिरवाद में मांगेगे और लोग आशिरवाद देंगे भी लेकिन ये रिस्ता जन प्रतिन दिवाला नहीं है ये रिस्ता किसी और ही अनुभूति कहा है जो मैं फिल करता हूँ करम ही है धरम मेरा धरम ही है मेरा जीवन जीवन ही तो देश मेरा देश ही मेरा थन्मन विकास की लहरे उठी धरती हो गई और पावन मा गंगा कोशिश जुका के करने आया हूँ मैं नमन काशी के साथ मोदी जी का अटूट नाता है ही ऐसा कि जब तक बनारत नहीं आई तब तक हमार मन नहीं माने ला दज साल पहले आप लोग हमके बनारत का सांसत बने ला काशी हमारे भारत की सांस्कृतिक आध्यात्मिक राजधानी है ही पर दस साल पहले देखें तो बनारत के सिर पर तारों का जाल घाट घाट गंदे बेहाल ट्राफिक जाम अटकते लटकते भटकते काम भक्तों को अपार कश्ट और परेटक द्रस्ट फिर काशी ने चुना नमो को तो दस साल में तारों के जाल की जगे अंडरड्राउंड केबल्स हैं जहां जाम लगता था वहां आज शांदार फ्लाई ओवर्स हैं अब दुनिया भर से परेटक आते हैं यहां वर्ल्ड क्लास रेलवे स्टेशन दिखते हैं काशी वासियों को सम्रिधी के नए मार्ग खुले मिलते हैं देश का पहला मल्टी मॉडल टर्मिनल, दुनिया का पहला फ्लोटिंग सी एनजी स्टेशन, दुनिया का सबसे लंबा रिवर क्रूज ये नए काशी की पहचान है अब नए पक्के घाटों पर एलीडी चमकती है काशी अपनी विरासतों का गुडगान करती दिखती है मोदी जी ने दुनिया भर के महमानों को काशी के रंग में रंग दिया सपने नहीं हकीकत बुनते, तभी तो सब मोदी को जुटे स्वच, निर्मल, अविरल कंका भारत वर्ष की उर्जा है काशी और संस्कृती एकी चीच के एकी उर्जा के दो नाम है आज काशी बिना रुके, बिना थमे, विकास के नित नए रिकॉर्ड बना रही है कि बाबा की ये नगरी कभी थमती नहीं, कभी ठकती नहीं, कभी रुकती नहीं मोदी जी की भक्ती की शक्ती ने काशी वासियों के सहयोग से साकार कर दिखाया भव्य काशी विश्वनाद धाम का सपना काशी करती है और दुनिया देखती है पहले मंदिर से मां गंगा तक पहुँचने का कोई सीधा रास्ता न था अब श्रद्धालू काशे विश्वनाद से सीधे मागंगा के चरणों को चू सकते हैं मंदिर तक आने की सकरी गलियों की जगे अब चौड़ी राहे हैं मंदिर परिसर जो केवल 3000 वर्क फीट में था आज 5 लाक वर्क फीट का हो गया है पहले जिस मंदिर में मुश्किल से 2-3 हजार श्रद्धालू आ सकते थी वहाँ अब परिसर में 70 हजार श्रद्धालू आ सकते हैं 2017-18 में काशे आने वाले परियटकों की संख्या 62 लाक के करीब थी यही संख्या 2022-23 में बढ़कर 7 करोड हो गई जो की लगभग 12 गुना अधिक है यह परिसर साक्षी है हमारे सामर्थकां हमारे कर्टव्यकां अगर सोच लिया जाए हान लिया जाए तो संबहो कुछ भी नहीं काशी से मोदी जी का ना था सतत विकास का है असीम विश्वास का है मेरी काशी आगे बढ़ रही है अपने गवरव को फिर से नई भव्यता दे रही है काशी के बारे में मैं जितना बोलता हूं उतना ही भाव बोलता है जब मोदी जी 2047 तक विकसित भारत बनाने का संकल्प उठा चुके हैं तो उसका आधार बनेगी विकसित काशी ये है मोदी की कारेंटी